हेलो दोस्तों, आज हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं एक गंभीर विषय जो भारत में आने वाले समय में सब लोगों को परेशान करेगा। अभी खास करके जो ऑनलाइन में एप्लीकेशन के ज़रिए अपने कोर्सेज़ को बेच रहे हैं, उन चाहे टीचर बेच रहे हो, चाहे बाकी बहुत सारे बिजनेसमैन अपने एप्लीकेशंस के ज़रिए कोर्सेज बेच रहे हैं, चाहे कोई जिम ट्रेनर है वो बेच रहा है, कोई संगीत सिखा रहा है, कोई जो है बाकी सारे कोर्सेस लेकर आ रहा है, कोई पढ़ा रहा है अलग अलग कोर्सेस, कोई डिजिटल मार्केटिंग सिखा रहा है, कोई डिजिटल कंटेंट, कोई शादी विवाह का जुगाड़ कर रहा है। बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन हैं जहाँ पे शादी जोड़ियाँ मिलाने का काम होता है। तो जहाँ से भी लोग एप्लीकेशन बना के अर्निंग कर रहे हैं, गूगल का उस पर फोकस हो गया। उसको लग रहा है कि बहुत बड़ा मार्केट इंडिया में है जो इस तरह से ऐप के ज़रिए, एप्लीकेशन के ज़रिए, जो गूगल के गूगल के बनाए हुए वेबसाइट से या गूगल के बनाए हुए एप्लीकेशन के ज़रिए नहीं कमा रहा है, लोग सेपरेट एप्लीकेशन के बनाकर अगर कोई कमा रहा है तो उसके ऊपर गूगल का नज़र पड़ गया। और गूगल अभी एक बहुत खतरनाक इन्फॉर्मेशन दे रहा है कि Google Play Store जो ऐप अभी हम लोगों का रहता है वो Google Play Store पे रहता है, और Google Play Store उसके बदले में थर्टी परसेंट, पंद्रह परसेंट से तीस परसेंट के कमीशन की बात कर रहा है। हमको पंद्रह प्रतिशत से fifteen percent to thirty percent commission चाहिए। कमीशन, और कमीशन किस पर? तो रिवेन्यू के ऊपर। बोलता है जितना आप कमाओगे उसके, तो कमीशन चाहिए ऑन रिवेन्यू। याद रखिएगा आपका जो इनकम होगा ना, इस पर कोई ये फिक्स चार्जेज नहीं है। फिक्स चार्जेज रहता तो सारे लोग दे भी देते, लेकिन फिक्स चार्जेज नहीं है। थर्टी परसेंट कमीशन मांग रहा है ऑन रिवेन्यू। जो लोग भी अर्निंग कर रहे हैं पूरे देश में जितने भी एप्लीकेशन, केवल एजुकेशन में एप्लीकेशन इस्तेमाल नहीं होता है, एप्लीकेशन का इस्तेमाल हर सेक्टर में होता है। आप जितने एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हो, जो भी एप्लीकेशन आप पेड सर्विसेज के अंदर यूज़ कर रहे हो, सबसे चार्जेस वसूलेगा वो। और आने वाले समय में ऐसा भी लोग कह रहा है कि ईमेल आईडी के बदले में भी आपको चार्जेस देना पड़ेगा। अभी आप ईमेल आईडी फ्री में चला रहे हो, ईमेल आईडी के बिना मोबाइल डब्बा है, ईमेल आईडी के बिना मोबाइल डब्बा है। ईमेल आईडी आपको चाहिए ही चाहिए स्मार्टफोन चलाने के लिए। आने वाले समय में अगर वो ईमेल आईडी के ऊपर भी चार्जेज, अभी तो हालांकि नकार दिया, ये भी खबरें आ रही थी कि ईमेल आईडी के ऊपर भी चार्ज जोड़ेगा, मतलब आप पैसा दीजिएगा तो आपका ईमेल आईडी एक्टिव रहेगा और नहीं तो वो ईमेल आईडी डीएक्टिव हो जाएगा, और जब ईमेल आईडी डीएक्टिव हो जाएगा तो पूरा मोबाइल आपका डब्बा हो जाएगा। लेकिन अभी गूगल की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया कि अभी ईमेल आईडी के ऊपर कोई चार्जेस नहीं लगाया जाएगा। तो ईमेल आईडी के ऊपर कोई चार्जेज अभी नहीं लगेगा प्रेजेंट टाइम में, तो आपको बकाने की जरूरत नहीं, लेकिन फ्यूचर में लगो लगेगा ज़रूर। जैसा मेरा मानना है कि इन फ्यूचर में गूगल को लगेगा कि यहाँ से अर्निंग आ सकता है तो गूगल लगा भी सकता है, लेकिन अभी तक ये कन्फर्म कर दिया गूगल कि अभी हम ईमेल आईडी के ऊपर कोई चार्जेज नहीं लगाएंगे। तो ये मत सोचिए कि सिर्फ वैसे लोगों को परेशानी है, नहीं, अगर गूगल का एक बार आदत बढ़ता चला गया और धीरे धीरे आगे बढ़ता चला गया तो ये समस्या और हो सकती है। तो बोला है Google Play Store की Google Play Store से जितने भी ऐप्स डाउनलोड होंगे और वहाँ से जो रेवेन्यू आप जनरेट करेंगे उस रेवेन्यू का पंद्रह प्रतिशत से तीस प्रतिशत जो है वो आपको देना पड़ेगा गूगल को। अब समस्या क्या है, जो डिजिटल वाले, हम लोग भी डिजिटल कंटेंट देने वाले लोग हैं, तो जो डिजिटल कंटेंट देने वाले लोग हैं उनके साथ प्रॉब्लम क्या है, इसको आराम से समझिएगा। और फिर भारत इसका क्या सोल्यूशन दे रहा है वो भी हम आपको बताएंगे कि आखिर ऐसे समस्या का भारत क्या सोल्यूशन दे रहा है। भारत सरकार भी इसके ऊपर एक्टिव है, पूरा नज़र बनाए हुए है गूगल की पॉलिसीज़ के ऊपर। तो जो गूगल की पॉलिसी है उसके अनुसार से आज के समय में अगर किसी टीचर, कोई डिजिटल कंटेंट वाले टीचर हैं, मैं हम लोग तो बड़े बड़े छोटे छोटे प्लेयर हैं, बड़े बड़े जो प्लेयर है, अनअकैडमी है, चाहे पी डब्ल्यू है फिजिक्स वाला, चाहे छोटे छोटे मतलब बड़े बड़े एप्लीकेशंस हैं, बायजूस है, इन लोगों का क्या होगा। और सबसे पहले अटैक यही लोग के ऊपर मारेगा, जो सबसे पहला स्ट्राइक मारेगा यही लोग के चैनल के ऊपर, ये एप्लीकेशन के ऊपर मारेगा, क्योंकि इन लोगों के एप्लीकेशन को play store से हटा देगा। जब इतने बड़े बड़े प्लेटफॉर्म को play store से हटा देगा तो समस्या तो आएगी ही, क्योंकि ये तानाशाही गूगल का है। गूगल बिना कुछ सोचे समझे कोई जो जो है कभी भी कोई चीज़ लगता है तो टू वे कम्युनिकेशन होता है, दोनों तरफ से पूछा जाता है। गूगल वन वे कम्युनिकेशन कर रहा है, अकेले अपने तरफ से तानाशाही कर रहा है। और ऐसे में जो बड़े बड़े एप्लीकेशंस हैं, जो बड़े बड़े एप्लीकेशन है, अनअकैडमी हो गया, बायजूस हो गया, पी डब्ल्यू हो गया, खान सर का जो है, ये ऐसे ऐसे एप्लीकेशन कहाँ जाएंगे? इन लोगों का तो हालत ख़राब हो जाएगा जिस हिसाब से रेवेन्यू कट कर रहा है। क्योंकि देखिए क्या बनता है वो मैं बताता हूँ। सबसे पहले जीएसटी लगता है अट्ठारह परसेंट, कमीशन बोलता है अगर तीस परसेंट, तीस परसेंट कमीशन ये बोल रहा है, थर्टी परसेंट तक बोल रहा है, अप टू थर्टी परसेंट, और जिनका रेवेन्यू ज़्यादा होगा थर्टी परसेंट काटेगा भी। इंटरनेट हैंडलिंग चार्जेस होता है, जो हम लोगों का पेमेंट गेटवे होता है ना, पेमेंट गेटवे का भी कुछ चार्जेस होता है। पेमेंट गेटवे का चार्जेस होता है टू पॉइंट फाइव परसेंट, चलिए टू परसेंट अप्रोक्सीमेट मान लेते हैं, ये चार्जेस है। एप्लीकेशन हम लोग खुद का बनाते हैं तो उसको, या तो अगर दूसरे से बना रहे हैं तो उसका कमीशन दस परसेंट के आसपास में, इसका मतलब है तीस और अट्ठारह अड़तालीस, दो पचास और दस साठ परसेंट कमीशन कट जाएगा, तो टीचर को मिलेगा फोर्टी परसेंट। रेवेन्यू टीचर का क्या होगा, चालीस परसेंट। अब चालीस परसेंट में उसको बिजली बिल देना है, अपना ऑफिस का खर्च करना है और अपना भी बचाना है। तो चालीस परसेंट में अगर मान लेते हैं कि ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस बीस परसेंट तो हो ही जाता है, कम से कम ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस बीस परसेंट हो ही जाता है, तो ट्वेंटी परसेंट अगर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस हो गया तो ट्वेंटी परसेंट और जोड़ दो, तो एट्टी परसेंट उसका टोटल खर्च है, और एट्टी परसेंट खर्च है तो इसका मतलब प्रॉफिट कितना है, ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट ये पूरे होगा मेहनत करने के बाद, ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट, यानी बहुत मिनिमम के बराबर नहीं के बराबर बचेगा, तो सारा पैसा तो कोई और लूट के चला जा रहा है। ये समस्या सारे ब-, ब-, जो है बड़े-बड़े कोचिंग के सामने आ रही है और सारे परेशान हैं। गूगल कंफर्म भी नहीं कर रहा है और कुछ मतलब कुछ बोल देता तो होता है चलो जो हो गया सो हो गया, मतलब डरा डरा के रख रहा है, लोग कंफ्यूज हैं, लोग सस्पेंस में, पता नहीं क्या करेगा, पता नहीं क्या करेगा, और अटैक मारेगा, सबसे पहले स्ट्राइक मारेगा बड़े बड़े एप्लीकेशन को। जब दो चार बड़े एप्लीकेशन को हटाएगा तो वो लोग पेमेंट करेंगे। गूगल क्या कह कहना है, ये तो हो गया हम लोगों का दर्द जो हमारे साथ समस्याएं हैं। गूगल का क्या, क्या कहना है, ये गूगल हमारे साथ समस्या ये आ रही है कि हम लोग गूगल की इस तानाशाही के चक्कर में, गूगल के इस तानाशाही के चक्कर में हम लोगों का कमीशन बहुत ज़्यादा जा रहा है और इनकम पूरा हम लोगों का मतलब सीधा गूगल का हाथ हम लोग के पॉकेट में घुसा और सीधा पैसा लेके निकल जा रहा है। गूगल का ये कहना है कि गूगल बोलता है कि हमारे यहाँ अगर आप एप्लीकेशन इंस्टॉल कराओगे हमारे ऐप स्टोर पर, जो play store है वहाँ पे अगर आप अपने ऐप को लाते हैं तो सबसे पहले कंसोल अपने नाम पर परचेज कर लीजिए। कंसोल होता है जो जगह होता है Google Play Store में, वो अपने नाम पर परचेज कर लीजिए। यहाँ तक हम लोग रेडी हैं। हम लोग गूगल को बोले ठीक है कंसोल हम अपने नाम पर खरीद लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, आप ले लो फिक्स चार्जेस। एक फिक्स चार्ज ले लो ना भाई, क्या दिक्कत है। साल भर अगर आप ऐप मेरा रख देते हो अपने कंसोल पे तो मेरे से एक फिक्स चार्जेज ले लो, जो आपका एक फिक्स चार्ज हो दस हज़ार, पाँच हज़ार, सात हज़ार, बीस हज़ार, आप एक फिक्स चार्जेज ले लो, उसके बाद कोई दिक्कत नहीं। फिक्स चार्जेज आप ले लो, फिक्स चार्जेज लेने के बाद कोई प्रॉब्लम प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए। आप हमको सेफ्टी दो ना, मैं पैसा देने के लिए तैयार हूँ। तो गूगल का कहना है कि कंसोल अपने नाम पर लीजिए और साथ ही साथ कमीशन दीजिए। गूगल का ये है, इससे बात बन नहीं रही। अब भारत सरकार तीसरा प्लेयर है, तीन प्लेयर है इस मामले में, ध्यान दीजिएगा, तीन प्लेयर है। एक पहला प्लेयर कौन है तो याद रखिएगा, हाँ तीन प्लेयर होंगे। पहला होगा गूगल एक प्लेयर है, एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्लेयर है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक प्लेयर है, और तीसरा प्लेयर जो इसमें है वो ऐप यूज़र है। और तीन लोगों के बीच में जो है ना घमासान चल रहा है पूरा, ऐप यूज़र है। ये मामला बहुत भयानक चल रहा है, तीनों हैं। अब ये, ये इनका आर्गूमेंट समझ गए, ये परेशान इसलिए हो रहे हैं, ऐप यूज़र का प्रॉब्लम हम आपको ये पूरा बता दिए, गूगल का भी बता दिए। गूगल बोलता है कि आप कंसोल अपने नाम पर लो और तीस परसेंट कमीशन लेंगे, फिक्स अगर चार्जेज लेता तो अपने को कोई दिक्कत नहीं था। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी वेट एंड वॉच में है कि देखते हैं गूगल क्या करता है। गूगल के स्टेप का सब इंतजार करें, लेकिन मेर, मेरा मानना है कि पंद्रह मार्च के बाद से play store से बहुत सारे एप्लीकेशन हटना शुरू हो जाएगा, यानी स्ट्राइक मारना शुरू कर देगा Google Play Store से बड़े बड़े एप्लीकेशन को स्ट्राइक मारना शुरू कर देगा, बड़े बड़े क्या छोटे भी एप्लीकेशन को स्ट्राइक मार देगा, अचानक गायब करना शुरू कर देगा, डी लिस्ट करना शुरू कर देगा। तो पंद्रह मार्च वो डेट है जहां से डी लिस्टिंग शुरू होने का चांस लग रहा है कि पंद्रह मार्च से गूगल क्या करेगा कि play store से बड़े बड़े एप्लीकेशन को हटाना शुरू कर देगा, स्ट्राइक मार देगा सबके एप्लीकेशन के ऊपर, हट जाएगा अचानक, एप्लीकेशन दिखेगा ही नहीं play store के ऊपर, क्योंकि गूगल अपने तरफ से रिजिड है, ऐप यूजर बेचारे पीस रहे हैं, government of India wait and watch में। अब क्या करेगी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, क्या करेगी इसके बाद, अगर ऐसा परिस्थिति रहा तो मोदी जी क्या करेंगे। तो चलिए मैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बात करता हूँ। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसके लिए क्या करेगी, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को मालूम है कि ये विदेशी कंपनी, इस पर मेरा कंट्रोल नहीं है। गूगल को भारत सरकार झुका नहीं सकती है, विदेशी कंपनी है, उसी पर पूरा टिका हुआ है, तो ऐसी स्थिति में आप झुका नहीं सकते। हाँ, बातचीत करके उसको ठीक कर सकते हैं, लेकिन पूरा का पूरा झुका नहीं सकते। तो भारत सरकार इसको ध्यान में रखते हुए एक काम की है कि भारत सरकार ने एक अपना ऐप स्टोर लॉन्च किया। अभी आप देखोगे तो अभी ऐप स्टोर की बात करें तो तीन ऐप स्टोर हैं।
एप्लीकेशन स्टोर जिसको, जहाँ पे आपको एप्लीकेशंस मिलेगा। तो अभी एप्लीकेशन की बात करें तो भारत सरकार का जो ऐप स्टोर आ गया तो तीन ऐप स्टोर अपने पास रहते हैं। पहला है जिसको Google Play Store बोलते हैं, पहला ऐप स्टोर है जिसको Google Play Store के नाम से जानते हैं, यहाँ से आप ऐप इंस्टॉल करते हैं। दूसरा एप्पल का ऐप स्टोर होता है, एप्पल ऐप स्टोर है, यहाँ से भी जो एप्पल यूजर हैं वो करते हैं। तो ध्यान दीजिएगा। उसके बाद अभी भारत सरकार ने खुद बनाया, ध्यान ये देना है कि ऐप स्टोर जो एप्पल का है वो पहले से चार्जेबल है, पहले से चार्जेबल है, इसमें चार्ज लगता है। ये पूरा का पूरा फ्री था, ये पूरा फ्री था, लेकिन अब ये चार्जेबल होना चाह रहा है, बोला हम भी चार्ज लेंगे। अब भारत सरकार इसको ध्यान में रखते हुए फ़ोनपे के सपोर्ट से एक अपना ऐप स्टोर लॉन्च किया, इंडियन ऐप स्टोर बोल सकते हैं इसको। कौन बनाया? Made by PhonePe, made by PhonePe इसको बनाया। फ़ोनपे भारत में एक नया ऐप स्टोर लेकर आ रहा है जिसका नाम है इंडस। क्या नाम है? इंडस। इंडस नाम का ऐप स्टोर भारत लेकर आया। याद रखिएगा, अब आने वाले समय में आप भी इसमें इंडस में जुड़ेंगे, यहीं पे आपको सारे एप्लीकेशंस मिलेंगे, चाहे व्हाट्सअप हो चाहे बाकी फेसबुक हो, सारे एप्लीकेशंस आपको इंडस में भी मिल जाएंगे। तो इंडस भारत का अपना ऐप स्टोर लॉन्च हो चुका है, भारत का अपना ऐप स्टोर इंडस लॉन्च हो चुका है। जो play store, जो ऐप स्टोर है वो कौन बनाया है? फ़ोनपे बनाया है। फ़ोनपे और भारत सरकार दोनों का ज्वाइंट वेंचर है। फ़ोनपे और भारत सरकार दोनों मिलके एक नया ऐप स्टोर लॉन्च किया है कि अगर गूगल कुछ करता है, ज़्यादा नौटंकी करता है वो गूगल और परेशान करता है सबको, तो ऐसे स्थिति में इंडस एक ऑप्शन आ गया है जहां पे आप अपने एप्लीकेशन को लिस्ट कर सकते हैं। यहां पे कंसोल खरीद के आप अपने एप्लीकेशन को शिफ्ट कर सकते हैं। यहाँ पे कंसोल खरीद के आप अपने एप्लीकेशन को डाल सकते हैं। अभी एक साल तक ये फ्री है, एक साल तक फ्री है। उसके बाद इसकी क्या पॉलिसी होगी आगे देखना होगा। इसकी पॉलिसी को भी हम लोग पूरा स्टडी करेंगे और बताएंगे इंडस के बारे में कि इंडस कैसे काम करता है। तो इंडस के बारे में भी हम लोग अगले क्लास में बहुत अच्छे से बताएंगे, अगले वीडियो में आपको बहुत अच्छे से समझाएंगे कि इंडस एक ऐसा एप्लीकेशन है जो इंडिया का अपना एप्लीकेशन है, play store है, अपना का, अ, इंडिया का अपना ऐप स्टोर, इंडिया का अपना ऐप स्टोर जिसका नाम है इंडस। ये एप्पल वाला हो गया जो विदेशी है, ये भी गूगल वाला है जो विदेशी है, लेकिन भारत सरकार अपना ऐप स्टोर बनाई है और आपको इंडस नाम से एक ऐप स्टोर मिलेगा। कहाँ पे मिलेगा? अभी आपको ये तो गूगल में ही मिलेगा। ये गूगल में जाएंगे, इंडस ऐप स्टोर सर्च करेंगे, आ जाएगा, उसको आप इंस्टॉल कर लेंगे और अपने मोबाइल से वहाँ से भी आप, अ, जो है एप्लीकेशंस को डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन ये भी अभी गूगल में ना मिलेगा क्योंकि दुनिया में सब कुछ गूगल मोड में है।
एपी के मोड में आपको गूगल में ही मिलेगा। तो ये एक समस्या है और उसका सॉल्यूशन भारत सरकार भी ढूंढ रही है। जो ऐप यूज़र हैं वो भी वेट एंड वॉच कर रहे हैं कि क्या पंद्रह मार्च को होने वाला है, पंद्रह मार्च को क्या होगा। तो ऐसे में पंद्रह मार्च को देखा जाएगा कि गूगल क्या करता है, गूगल की पॉलिसी क्या करता है, क्योंकि गूगल कंफर्म नहीं कर रहा है कि कब से हटाएंगे, बट गूगल धमकी बार बार दे रहा है, बार बार मेल कर रहा है, बार बार मेल कर रहा है। ऐसी स्थिति में गूगल अगर अचानक हटाना शुरू कर देगा तो तबाही आ जाएगी डिजिटल दुनिया में, डिजिटल वर्ल्ड में तबाही ला देगा गूगल। और तबाही ये होगी कि जितने लोग डिजिटल कंटेंट अपना बेच रहे हैं सब लोगों को परेशानी। कोई स्टॉक मार्केट सिखा रहा है, शेयर मार्केट सिखा रहा है, कोई कोई यहाँ तक कि छोड़ दीजिए जादू टोना सब सिखा रहा है भाई। डिजिटल कंटेंट है, डिजिटल मार्केटिंग है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में कैसे काम होता है सब वीडियो बना के सिखा रहा है, सब अपना वीडियो मोबाइल बनाना सिखा रहा है। छोटे छोटे कंटेंट को लोग डिजिटल लेकर आ गया, अपना डांसिंग है डिजिटल, सिंगिंग डिजिटल, सब डिजिटल कर दिया है। यानी हर कंटेंट को लोग डिजिटल लेकर आ रहा है और डिजिटल जाके अपने बिजनेस को फैलाया। और आज ये अटैक हुआ कि Google Play Store जो बोल रहा है कि हम चार्जेज वसूल करेंगे और यहाँ पे लोगों का पूरा इनकम खा जा रहा है सारा विदेशी कंपनी, यहाँ कुछ नहीं बचेगा लोगों को। दूसरा, गूगल का अपना कहना है कि गूगल का भी खर्च होता है, ठीक है, मैं मानता हूँ गूगल का खर्च है, गूगल को हम लोग पैसा देने के लिए तैयार है, लेकिन जिद वाला नहीं। अट्ठारह परसेंट तीस परसेंट आप कमीशन अचानक ले लोगे, कैसे बचेगा? कुछ नहीं बचने वाला। इसलिए गूगल का भी बात अपना है, बट गूगल क्या करता है उसको सरकार के साथ या ऐप यूज़र के साथ एक बार तो मीटिंग करना ही चाहिए, उनसे भी पूछना चाहिए और जो बीच में रास्ता निकले उसको निकालना चाहिए, क्योंकि ये स्थिति बहुत ही खतरनाक है। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को भी यहाँ इनिशिएटिव लेना चाहिए कि क्या करना है, क्योंकि भारत सरकार भी बहुत भयानक तरीके से बात कर रही है कि ऐसा नहीं हो सकता। ऐसा अगर होगा तो भारत में कितनी कितने सारे एप्लीकेशंस हैं जो कि गूगल में ही रजिस्टर्ड है, उनको बहुत परेशानी हो जाएगी और सरकार को भी बहुत लॉस होगा, क्योंकि सरकार का अठारह परसेंट तब ना आएगा जब हम कोर्स बेचेंगे, जब कोर्स ही नहीं बिकेगा तो सरकार को कहाँ से मिलेगा। ये आज के समय में समस्या है जो हम लोग देख रहे थे कि ये Google Play Store का बार बार कहानी क्यों आ रहा है, गूगल का बार बार आ रहा है कि गूगल जो है ये एप्लीकेशंस को डीलिस्टिंग कर देगा, बंद कर देगा। ये रियल प्रॉब्लम है और इसका सोल्यूशन भारत सरकार अपना ऐप बना कर लाई है। अपना खुद से ऐप स्टोर भारत सरकार ने डेवलप किया है और अपना खुद का जो स्टेप ऐप स्टोर भारत सरकार का, उसका नाम है इंडस। आप सर्च कर सकते हैं गूगल में, इंडस ऐप स्टोर आपको मिल जाएगा भारत सरकार का, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। तो चलिए इसके बाद वाला जो है यानी इंडस कैसे काम करता है, कौन कौन से एप्लीकेशंस ऑलरेडी इंडस में डाले हुए हैं, ये हम लोग एक और क्लास लेंगे, एक और वीडियो बनाएंगे, वहाँ पे डिटेल में आपको समझाएंगे। आज का वीडियो सिर्फ आपको इन्फॉर्मेशन देने था देने का था कि आने वाले समय में एक डिजिटल क्रांति आ रही है और ये डिजिटल क्रांति आपको भी कहीं ना कहीं अफेक्ट करेगा, प्रभावित करेगा, आप भी इससे प्रभावित होंगे। इसलिए डिजिटल क्रांति को मैं हम लोग पंद्रह मार्च तक वेट कर रहे हैं। पंद्रह मार्च के बाद सोलह या सत्रह मार्च को मैं वीडियो बनाऊंगा। अगर ऐसा कुछ हुआ, गूगल की तरफ से कोई स्ट्राइक मारा जाता है किसी एप्लीकेशन के ऊपर किसी एप्लीकेशन को डिलिस्ट किया जाता है, हटा दिया जाता है, तो मैं ज़रूर वीडियो बना के आपको बताऊंगा कि क्या हो रहा है रियल सच्चाई। तो ऐसे इन्फॉर्मेशन को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और आप मेरे साथ जुड़े रहिए, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए इस इन्फॉर्मेशन के बारे में। ऐसे लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए इस चैनल के ऊपर लगातार वीडियो आते रहेंगे। Thank you.